हेलो फ्रेंज यह गूगल टैग मेनेजर का फॉस्ट चैप्टर होने वाला है और हाज हम लोग सीखेंगे गूगल टैग मेनेजर में बटन को बटन क्लिक को कैसे ट्रैक किया जाता है सो चलिए स्टार्ट करते हैं सो उसके लिए हम लोग के पास एक डमी वेबसाइट है यह है वेबसाइट funshop.local सो अब देख सकते हैं यह एक e-commerce वेबसाइट है और हम लोग के पास है पहले से टैग मेनेजर और Google Analytics GA4 ठीक है जहां पर हम लोग ने खोल दखा है कि रियल टाइम ओके रियल टाइम रिपोर्ट सो हम लोग को ट्रैक करना है सपोस्ट आप देख सकते हैं यहां पर आप अप अप अटु काट इस बटन को ट्रैक कर सकते हैं सो किस तरह से कर सकते हैं हम चलिए देखते हैं आप अप अपन दिस ट्रीगर फिर आप अपन ट्रीगर पर ट्लिक करते हैं हम लोग इसका नाम दे सकते हैं बटन बटन अटु काट आप अटु काट या फिर आप अटु काट बटन ड्टन ट्रिगर यह सही रहेगा अटु काट बटन ट्रिगर ठीक है फ्रेंस तो यहां पर अब क्लिक करेंगे नूँ क्विकुरेशन पर हम जा सकते हैं जस्सलिंच या ओल आले मेंस विलाल की लिए और अले पर क्लिक करते है और आपको डीटेल में सब वीडियोस में मिल जाएगा ठीक है सो चैनल को प्लीज सब्सक्राइब कर लीजिए ताकि मैं मुझे मौटिवेशन मिले और जब मैं और वीडियोस डाओ तो उसका नोटिफिक्शन आपको मिले सो हम क्लिक ड ले सकते है या फिर क्लिक टेक्स्ट यहाँ पर मैं कौंटेंस आड़ टू कार्ड यहाँ से लीजिए एड़ टू कार्ड चीक है एड़ टू कार्ड क Chaos ओके देन हम सेफ बटन पर क्लिक करेंगे है सो हम लोगं का ट्रिगर हो गया अब जो बनाना है आपको वो है टैक्स तो आप क्लिक करेंगे टैक्स पे देन न्यू टैग हम लोगा जो टैग बनाया है हम लोगा जो ट्रीगर बनाया है माफ कीजिएगा उसको हमको यहां से खोलना है अब तो काड़ बटन ट्रीगर जो अभी फिलाल मैंने अभी अभी बनाया है चीक है और इस ट्रीग का नाम देते हैं कुछ इसका नेम देते हैं अड़ टू काड़ बटन बीटी एंड टैग ओके सब्सक्राइग जो गूगल इनलेटिक्स पर और गूगल का जो इवेंट है गूगल अनलेटिक्स इवेंट अच्छा यहां पर आजता हे कि मेजरमेंट id अपना एक कॉंस्टांट वेरियवल भी लेके वहां से आप मेजरमेंट जो में मिलेंगे आपको आपको जा रहा है यहां पर admin पर then data stream just go to data stream under data collection and modification then यहां पर आपको click करना है और यहां पर आपको measurement ID मिल जाए गए यहां से आप copy कीजिए और यहां पर paste कर सकते है लेकिन यह method बार बार आपको ताकि ना करना पड़े इसके लिए आप काम कर सकते है आप एक variable बना कर आप वहां पर store कीजिए ठीक है सेम ID पर सो दिस इस अवरेवल आपको green tick मिल गया है तो इस ओके आप event का नेम दीजिए यहां पर add to button add to cart button btm click ठीक है अभी फिलाल के लिए parameter की यह सब छोड़ देते है simply इस button click event तो आप save कर सकते हो saving ठीक है अभी आप preview में जाना पर रहेगा आपको यहां पर देखे टॉप में टॉप राइट करना पर preview mode आप preview देखिए सो आपको जो website है उस website का जो URL है आपको यहां पर डालना होगा देन connect is connecting make sure कि आपका जो tag assistant है वो आपका browser पर install हो इस ओपनिंग या तो देखिए यहां पर अगर आप आ जाएंगे यहां पर continue पर क्लिक किजिए तो या इस ओपन नाइन टैक्स क्योंकि मैंने पहले से भी बहुत सारे टैक्स बना चुका हूँ हम लोगा जो टैक्स जो फ्रायर अभी तक नहीं हुआ वो है आपका add to button tag add to button add to cart button tag so let's fire this क्लिक कीजिए यहां पर ठीक है और यहां पर देख सकते हैं आप tags fired add to cart button tag is fired so यहां successful है लेकिन आपका काम अभी तक खतब नहीं हुआ है आपको जाना पड़ेगा यहां पर और आप एक बार analytics में आप देख सकते हो debug debug view में कि आपका actually में data display debug view हां हम लोगा जो event है वो fire हो चुक है यहां पर आ चुक है and if you don't if you forget then आपका जो data will loss हो जाएगा so make sure आप इसका वर्शन नेम देख सकते हो मेरा जाइक add to cart btn click version 1 आप यहां पर describe कर सकते है और फिलाल के मैं इसे blank चोड़े देता हूँ और publish पे click कर देता हूँ so let's see हम लोगा submit हो चुक है so this is all for today so thank you so bye bye मिलते है नेक्स वीओ पे